हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं Kaushalendra Singh समस्त सम्मानित शिक्षक शिक्षिकाओं का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत व अभिनंदन करता हूँ। आज हम ऑनलाइन Nishtha Training Course या मॉड्यूल वन अर्थात एक पाठ्यचर्या एवं समावेशी शिक्षा उत्तर प्रदेश के अंतर्गत पूछी गई प्रश्नोत्तरी के प्रश्नों के उत्तर जानेंगे। इस प्रश्नोत्तरी में दस प्रश्न पूछे गए हैं। मॉड्यूल एक के कोर्स या अनुभाग में सबसे नीचे प्रश्नोत्तरी दी है। यह मॉड्यूल आपको दीक्षा पोर्टल के माध्यम से कंप्लीट करना है। प्रश्नों का क्रम व प्रश्नों के विकल्प ऊपर नीचे हो सकते हैं, परंतु प्रश्न समान ही होंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं ये माना जाता है कि आप कॉपी ना करें, उससे बचने के लिए ऐसा किया जाता है। प्रश्नावली का सबसे पहला प्रश्न जैसा आपके सामने स्क्रीन पर है, समावेशी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा महत्वपूर्ण नहीं है? तो यहाँ पर देखिए आपके सामने चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला है शिक्षक का सकारात्मक और निष्पक्ष रवैया, दूसरा है सभी, तीसरा है शिक्षक का विश्वास कि सभी बच्चे एक साथ सीख सकते हैं, और चौथा है शिक्षक की सामाजिक आर्थिक स्थिति। तो यह ऑप्शन बिल्कुल ही आपका सही है। अगला प्रश्न, इन सभी को छोड़कर यूडीएल सिद्धांत है। यहाँ पर पहला ऑप्शन दिया है काम करने के कई साधन, दूसरा है प्रस्तुति के कई साधन, तीसरा है अभिव्यक्ति के कई साधन, जो चौथा ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है व्यवहार प्रबंधन के कई साधन, यही विकल्प बिल्कुल ही सही है। प्रश्नोत्तरी का अगला प्रश्न जो है, समान विकलांगता वाले दो बच्चे, यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला ऑप्शन दिया हुआ है कक्षा में शिक्षक द्वारा किसी भी हस्तक्षेप की आवश्यकता नहीं होगी, दूसरा है सभी, और तीसरा है कक्षा में शिक्षक द्वारा विभिन्न हस्तक्षेप की आवश्यकता हो सकती है, और चौथा और जो अंतिम ऑप्शन दिया हुआ है वह है हमेशा कक्षा में शिक्षक द्वारा समान हस्तक्षेप की आवश्यकता होगी। तो यहाँ पर जो तीसरा ऑप्शन है वह बिल्कुल ही सही है, कक्षा में शिक्षक द्वारा विभिन्न हस्तक्षेप की आवश्यकता हो सकती है। अगला प्रश्न, बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार, राइट टू एजुकेशन अर्थात आरटीई अधिनियम कब अधिनियमित किया गया और कौन से वर्ष में लागू किया गया? तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हैं। पहला है वर्ष 2008 में अधिनियमित और अप्रैल 2009 में लागू हुआ, दूसरा है वर्ष 2008 में अधिनियमित और अप्रैल 2009 में लागू हुआ, तीसरा है वर्ष 2009 में अधिनियमित किया गया और अप्रैल 2010 से लागू हुआ। और चौथा जो अंतिम ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है वह है वर्ष 2009 में अधिनियमित और अप्रैल 2009 में लागू हुआ। तो यहाँ पर जो थर्ड ऑप्शन है, बहुत से एग्ज़ाम से पूछा भी जाता है ये, तो ये आपको थोड़ा ध्यान रखने की भी ज़रूरत है। जो बच्चे तैयारी करते हैं, खासकर हमारे जो शिक्षक भाई तैयारी कर रहे हैं, वह लोग भी इसको ज़रूर ध्यान से इसको देखें कि वर्ष 2009 में अधिनियमित किया गया और अप्रैल 2010 से लागू हुआ। अगला प्रश्न, NEP national education policy 2020 स्कूली शिक्षा के मौजूदा टेन प्लस टू डिजाइन किस में बदलने का प्रस्ताव देता है? यहाँ पर भी चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला है five plus three plus three plus four, दूसरा है इनमें से कोई नहीं, तीसरा है five plus three plus four और चौथा है three plus five plus three plus five. तो यहाँ जो पहला ऑप्शन दिया हुआ है बिल्कुल ही आपका सही है, five plus three plus three plus four. अगला प्रश्न, भारत में शिक्षा पर पहली और दूसरी राष्ट्रीय शिक्षा नीति को किन वर्षों में तैयार किया गया था? यह भी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, खासकर बहुत से प्रतियोगी परीक्षाओं में ये पूछा भी जाता है। तो पहला ऑप्शन दिया हुआ है उन्नीस सौ छाछठ और उन्नीस सौ बानवे, दूसरा है उन्नीस सौ अड़सठ और उन्नीस सौ छियासी, तीसरा है उन्नीस सौ सड़सठ और उन्नीस सौ नवासी, फिर उसके बाद जो अंतिम यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है उन्नीस सौ छियासी और 2019। तो मैं आपको बता दूँ जो दूसरा ऑप्शन है बिल्कुल ही सही है। जो पहली शिक्षा राष्ट्रीय नीति आई वह उन्नीस सौ अड़सठ और उसके बाद जो आई वह राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी। इसके बाद भी अगर पूछा जाए संशोधित राष्ट्रीय शिक्षा नीति कब आई तो वह उन्नीस सौ बानवे में आई थी, ये भी आपको पता होना चाहिए। उसके बाद 2020 में राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा के लिए कौन सा वाक्य सही है? तो यहाँ पर जो पहला ऑप्शन दिया हुआ है, यह पाठ्यक्रम और पाठ्यपुस्तकों में शामिल की जाने वाली सामग्री पर मार्गदर्शन प्रदान करता है। दूसरा ऑप्शन जो दिया हुआ है, N C E R T को एन सी एफ विकसित करने के लिए आदेश दिया गया है। और उसके बाद जो सभी है और जो अंतिम यहाँ पर दिया हुआ है वह है यह शिक्षा पर राष्ट्रीय नीति में उल्लिखित दृष्टि के अनुरूप शैक्षिक उद्देश्य प्रदान करता है। तो इसके लिए बिल्कुल जो सही ऑप्शन है वो जो थर्ड ऑप्शन है बिल्कुल ही सही है, सभी।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन पाठ्यक्रम के लिए मान्य नहीं है? पहला ऑप्शन जो दिया हुआ है, यह भारत में विभिन्न स्तरों पर शिक्षा के लिए दृष्टि प्रदान करता है। दूसरा है, इसमें पाठ्यक्रम, पाठ्यपुस्तकों, शिक्षा शास्त्र और मूल्यांकन विधियों को शामिल किया गया है। तीसरा है, यह स्कूलों में शिक्षा के उद्देश्यों को लागू करने के लिए डिजाइन की गई नियोजित गतिविधियों का एक समूह है। जो अंतिम ऑप्शन दिया हुआ है इस प्रश्न का, यह राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा से विकसित होता है। इसमें जो सही ऑप्शन है वह है, यह भारत में विभिन्न स्तरों पर शिक्षा के लिए दृष्टि प्रदान करता है। विकलांग व्यक्ति अधिनियम 2016, आरपीडब्ल्यूडी अधिनियम 2016 समावेशी शिक्षा को शिक्षा की एक प्रणाली के रूप में परिभाषित करता है जिसमें विकलांगता और बिना विकलांगता वाले छात्र शामिल हैं। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला दिया हुआ है एक ही स्कूल में भाग लें लेकिन विकलांगता वाले छात्र अलग कक्षाओं में सीखते हैं। दूसरा है सभी, तीसरा है एक साथ सीखें और शिक्षण और सीखने की प्रणाली समान बनी हुई है। और जो यहाँ पर अंतिम ऑप्शन दिया हुआ है एक साथ सीखें और शिक्षण और सीखने की प्रणाली उपयुक्त रूप से अनुकूलित है। तो यह ऑप्शन बिल्कुल ही आपका सही है। अगला और जो अंतिम प्रश्न है वह है आपका, राम दृष्टिबाधित छात्र है, निम्नलिखित में से कौन सा उसके लिए अभिविन्यास और गतिशीलता प्रशिक्षण के लिए सबसे उपयोगी होगा? तो यहाँ पर भी आपके चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला आपका दिया हुआ है ऑप्शन सीखने की गतिविधि का मौखिक विवरण, दूसरा है नोटबंदी के लिए स्लेट और स्टाइल्स, तीसरा ऑप्शन जो दिया हुआ है स्कूल भवन के स्पर्श नक्शे, और जो अंतिम ऑप्शन दिया है ऑडियो क्लिप्स। तो यहाँ पर जो तीसरा ऑप्शन जो दिया है वह आपका बिल्कुल सही है, आप इसको सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर स्कूल भवन के स्पर्श नक्शे। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें व अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें व बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, जिससे मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। व आप ध्यानाकर्षण मॉड्यूल, शिक्षण संग्रह मॉड्यूल, आधारशिला मॉड्यूल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला मेरे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप देख सकते हैं। इसके अलावा आप अधिकारियों के द्वारा समय-समय पर शिक्षकों से पूछे जाने वाले प्रश्नों का भी लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आप देख सकते हैं। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।
Only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever.